सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और आज हम लेकर के आए हैं क्लास 12 100 मार्क्स इंग्लिश का नेक्स्ट चैप्टर। चैप्टर नंबर है 10। तो बस इसको समझ लेना है और समझने के बाद इससे रिगार्डिंग जो भी सब्जेक्टिव हो या ऑब्जेक्टिव हो आंसर लिख करके आना है। तो चलिए बिना देर के हम लोग शुरू करते हैं। चैप्टर का नाम है India Through Traveller's Eyes, जिसका हिंदी हुआ यात्रियों के नज़र में भारत। क्या हुआ हिंदी? यात्रियों की नज़र में भारत, ठीक है। जिसके राइटर हैं पर्ल एस बक। कहाँ के रहने वाली हैं? अमेरिका। अब आप कहेंगे रहने वाली है मतलब यानी कि फीमेल राइटर हैं, तभी तो मैं कह रहा हूं कि रहने वाली हैं। पर्ल एस बक एक फीमेल राइटर हैं अमेरिका की, ठीक है ना। तो ये बात क्लियर हो गई कि India Through Traveller's Eyes का लेखक हैं पर्ल एस बक। अब बात करते हैं कि इनका जन्म कब हुआ। इनका जन्म 26 जून अठारह सौ बानवे को हुआ, ठीक है, क्योंकि लेखक का जन्म भी पूछ देता है तो आपको बताना होगा। आपको याद भी रहना चाहिए कि पर्ल एस बक राइटर के जन्म है 26 जून अठारह सौ बानवे। अगर बात करें इनके मृत्यु की तो 6 मार्च 1973 को इनका मृत्यु हुई थी, यानी इनकी निधन हुई थी, ठीक है। She was an American by birth. वह शी, शी बोले तो पर्ल एस बक लेखिका की बात की जा रही है। She was an American, वो क्या थी? अमेरिका के रहने वाली थी, बाय बर्थ जन्म से ही, यानी जन्म से ही वो अमेरिकी थी। बट लेकिन spent most of time in China, लेकिन वो अपने जीवन का सबसे ज़्यादा समय खर्च चाइना के अंदर किया। कहाँ पर? चाइना एक देश है जहाँ पर उन्होंने अपने सबसे ज़्यादा समय को खर्च किया। तो कुल मिला जुला करके अगर इस पूरे लाइन की बात करें तो भले ही लेखक अमेरिका के रहने वाली हों, इनका जन्मभूमि जन्म स्थल भले ही अमेरिका का हो, लेकिन उन्होंने सबसे ज़्यादा समय खर्च चाइना के अंदर किया है। और इस चैप्टर में इन्होंने व्याख्या की है कि भारत के जो गरीब लोगों की जीवन होती है वो कितना कलरफुल और कितना एंजॉयफुल होता है। उन लोगों के बारे में बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से एकदम ठूस ठूस कर प्रशंसा किए, बहुत ही ज़बरदस्त प्रशंसा किए। भारत के उस गरीब परिवार के बारे में बताई हैं कि वो गरीब परिवार कितना माने जो है कि एक दूसरे से मिलजुल कर रहता है, कैसे उन लोग का ज़िंदगी का गुजर बसर होता है, कैसे उन लोग का रहना सहना होता है, कैसे वो लोग अपना खान पान रखते हैं, कैसे एक दूसरे से व्यवहार रखते हैं, कितने संस्कारी होते हैं, कितने व्यवहार वाले होते हैं। मतलब कि इस चैप्टर में सिर्फ इंडिया के पुअरेस्ट पीपल के लाइफ के बारे में बोले तो भारत के इस सरजमी पर, भारत की इस धरती पर रहने वाले गरीब लोगों के जीवन के कलरफुल और एंजॉयफुल ज़िंदगी के बारे में इन्होंने व्याख्या की है। तो चलिए बिना देर किए चैप्टर की शुरुआत करते हैं और प्रत्येक लाइन को समझते हैं। So let's go to start.
So finally India through travellers eye, जिसका हिंदी हुआ यात्रियों के नज़र में भारत, ठीक है, यात्रियों के नज़र में भारत। आखिर इस चैप्टर का नाम क्यों पड़ा?
तो लेखिका जो कुछ भी बताएंगी हम आपकी प्रत्येक लाइन को हिंदी में करके समझाने की कोशिश करेंगे। इससे फ़ायदा यह होगा कि अगर आपसे सवाल सब्जेक्टिव से पूछ दें या ऑब्जेक्टिव से पूछ दें तो समझकर आंसर देने में काफ़ी आसानी होगी। इतना ही नहीं, आपको बता दें कि अगर short summary of India through travellers eyes को लिखने की बात आ जाए तो आपको लिखने में भी काफ़ी आसानी होगी, काफ़ी बेनिफिशियल साबित होने वाला है जो मैं ये निचोड़ लेकर के आया हूँ। तो चलिए बिना देर किए प्रत्येक लाइन को हम लोग एक एक करके समझते हैं ताकि आपको इस चैप्टर में कोई हेजिटेशन नहीं रहेगी। So without any late let's go to start to understand at each and every of the line in Hindi. India through travellers eyes, ये तो चैप्टर का नाम हो गया इंडिया थ्रू ट्रेवल्स आइज, जिसका हिंदी क्या हुआ, यात्रियों के नज़र में भारत। ठीक है, which was written, जो लिखा गया है by a feminist writer Pearl S Buck, जो female writer Pearl S Buck के द्वारा लिखा गया है। यानी कि अगर आपसे सवाल पूछ दे कि who is the writer of India through travellers eye, तो आप कहेंगे कि Pearl S Buck is the writer of India through travellers eyes. Clear हो गई बात। और आपसे ये भी पूछ सकता है कि पर्ल एस बक जो हैं या फीमेल राइटर हैं कि मेल राइटर हैं, तो देखिए नाम में थोड़ी सी हेजिटेशन होती है, तो एक बात ध्यान में रखिएगा कि पर्ल एस बक भले ही मेल की तरह नाम लग रहा है लेकिन यह एक फीमेल नेम है, यानी कि यह एक फेमिनिस्ट राइटर का नाम है। ठीक है, अब चलिए आगे आगे देखेंगे। She was an American by birth. देखिए शी का मतलब क्या समझा आपने, ये पर्ल एस बक के जगह पर प्रोनाउन वर्ड सी का प्रयोग किया गया है। ठीक है ना, यानी कि जब भी किसी व्यक्ति के नाम की जगह पर ही शी का प्रयोग किया जाता है तो समझिए कि वो एक प्रोनाउन वर्ड है और उसी व्यक्ति के बारे में बात की जा रही है जिस व्यक्ति के बारे में आगे लिखी जाएगी। तो चलिए यहाँ पर देखिएगा, शी मतलब बोले तो पर्ल एस बक, यहाँ पर समझिएगा Pearl Pearl S Buck was an American by birth. जो ये पर्ल एस बक है ना, वो जन्म से ही अमेरिका के रहने वाली है, यानी उनका जन्म जो है ना अमेरिका से ही हुआ है, यानी वो अमेरिकन ही है जन्म से ही। ठीक है, तो उनका जन्मभूमि कहाँ, एक बात और मालूम चल गई कि पर्ल एस बक का जन्म स्थल अमेरिका में है। बट लेकिन she spent her maximum time in China, लेकिन उन्होंने अमेरिका में भले ही वो जन्म ली हैं, भले ही उनका जन्मभूमि अमेरिका में रहा है, लेकिन उन्होंने अपना जीवन का सबसे ज़्यादा समय खर्च चाइना के अंदर किया है। कहाँ पर किया है? चाइना के अंदर किया है। अब आगे देखेंगे, इन दिस एसे, इस निबंध में, तो एक और बात यहाँ पर क्लियर हो गई कि India Through Traveller's Eyes नाम का जो चैप्टर है यह एक एसे है। मतलब कि आपको ऑब्जेक्टिव में अगर पूछ दे कि यह एक एसे है कि स्पीच है कि स्टोरी है, तो आप पिक करेंगे कि यह एक एसे है, बोले तो यह एक निबंध है। ठीक है, अब आगे देखिए, थोड़ा सा मैं ऊपर कर लूँ ताकि आपको समझाने में काफ़ी आसान होगी। ठीक है, शी डिस्क्राइब्स, वह व्याख्या करती हैं, कौन? पर्ल एस बक व्याख्या करती हैं her deep love and affection, अपनी गहरी प्यार और स्नेह के बारे में वो व्याख्या करती हैं। For the poorest India's India people life, जो भारत में रह रहे गरीब लोग हैं ना, उनके बारे में ये लिखती हैं और कहती हैं और व्याख्या करती हैं, कहती हैं अपने, मतलब समझिए तो भारत में रह रहे जितने भी गरीब लोग हैं ना, गरीब लोगों की ज़िंदगी के माने प्यार और स्नेह के बारे में ये व्याख्या करती हैं। कौन? Pearl S Buck. That is very colourful, और कहती हैं माने डैट मतलब कि, is very is very colourful and they are big hearted person. यहाँ से समझिएगा, वो भारत के अंदर रह रहे गरीब लोगों के जीवन के बारे में व्याख्या करती हैं और कहती हैं कि उन लोगों का जो ज़िंदगी होता है ना गरीब लोगों का, वो काफ़ी जो है ना कलरफुल होता है, मतलब बोले तो काफ़ी आनंददायक होता है। कलरफुल मतलब रंगीन, काफ़ी आनंददायक, ठीक है ना, तो वहाँ पर कलरफुल का वर्ड का यूज़ किया जाता है। एंड, एंड मतलब और, they are big hearted person, और वे लोग बहुत बड़े दिल वाले होते हैं। कौन? अमीर नहीं, गरीब की बात कर रही हैं, यानी जो भारत में रह रहे गरीब लोगों की जो जीवन है ना, उनके बारे में, उनके प्रेम और उनकी जो है ना, उनके अफेक्शन के बारे में, उनकी स्नेह के बारे में, उन माने गरीब लोगों के जीवन के मोहब्बत, आपसी मेल मोहब्बत और आपसी स्नेह के बारे में ये व्याख्या की हैं और बताती हैं कि उन लोग का ज़िंदगी वाकई में बहुत ही ज़्यादा कलरफुल, बहुत ही ज़्यादा आनंददायक होता है, बहुत ही वो लोग बड़े दिल वाले होते हैं। और ये सच है, ये it is hundred percent right and fact that कि जब आप किसी गरीब के यहाँ जाते हैं, आप लोग भी जाते होंगे, ठीक है ना, जब आप जाइएगा, हालांकि गरीब अमीर तो नहीं कहना चाहिए, ठीक है ना, हम लोग पढ़े लिखे इंसान अगर गरीब अमीर करेंगे तो लोग क्या कहेंगे। तो सुनिए यहाँ पर थोड़ा देर के लिए एग्जाम्पल समझिए। अगर जब आप अपने से थोड़ा सा जो कमज़ोर व्यक्ति हैं या गरीब आदमी हैं, ठीक है ना, जिसको खाने का ठीक नहीं, पीने का ठीक नहीं, ठीक है ना, ओढ़ने और पहनने का ठीक नहीं, तो उसे घर जब आप चले जाइए, जो लोग गरीब हैं, देखिएगा आपको उस घर से कितना रिस्पेक्ट मिलता है, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलता है, क्योंकि उन लोगों का दिल बहुत बड़ा होता है, जितना ही में है बहुत ज़्यादा खुश रहता है, चाहे उन लोगों का घर मड़ई पलानी का क्यों ना हो, लेकिन उन लोगों का दिल बहुत बड़ा होता है। वो लोग जो खिला देगा, आज जितना खुशी से खिला देगा, आज जितना मान सम्मान दे देगा, उतना अमीर घर से नहीं मिलता है। इसलिए ये जो लेखिका है ना, ये भारत में रह रहे गरीब लोगों के जीवन के बारे में बताई हैं। वो लोग बहुत गरीब होने के बावजूद भी बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं, ठीक है। अब देखिए वो आगे क्या लिखती हैं।
समझिएगा प्रत्येक लाइन को। बहुत ही ज़बरदस्त ये चैप्टर है, इससे आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेशन भी मिलेगा। The author is fond of Indian people, ये जो लेखिका है ना, ये भारत के लोगों के प्रेमी हैं। भाई क्यों प्रेमी हैं तो समझिए आगे। सी फाउंड्स, उन्होंने पाया डैट कि India is the land of unity. उन्होंने देखा कि वाकई में भारत में, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, भारत में कई जाति प्रांत के लोग रहते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, और ये भारत जो है ना एक एकता का भूमि है, नॉट फॉर डाइवर्सिटी, न कि विभिन्नता का भूमि है। मतलब यहाँ के जो भी लोग हैं, अमीर हो या गरीब, हिंदू हो या मुस्लिम, सिख हो या ईसाई, वो लिखती हैं उन्होंने पाया, कौन, लेखिका ने देखा और इस चीज़ को ऑब्जर्व करके अपनी बातों को रखा इस चैप्टर के अंदर और कहा कि वाकई जो है ना India is the land of unity not for diversity, मतलब कि भारत के जो भूमि है वो एकता का भूमि है, ना कि विभिन्नता का भूमि है। ठीक है, अब चलिए अब आगे देखते हैं आगे वो क्या लिखती हैं। The people of India are religious, जो भारत के लोग हैं ना वो धार्मिक होते हैं। क्या होते हैं? धार्मिक होते हैं। जो जो मान लीजिए कि हिंदू है तो अपने अपने धर्म में रह करके वो पूजा करेगा, मुस्लिम है तो अपने धर्म में रह करके वो अपना नमाज पढ़ेगा या पूजा करेगा, जो भी है, मतलब हर धर्म का अलग अलग आस्थाएं हैं, ठीक है ना। इसलिए वो लिखती हैं कि the people of India are religious, यानी भारत के जो लोग होते हैं ना वो धार्मिक होते हैं, अपने अपने धर्म की अच्छा तरीक़ा से रक्षा करते हैं, अपने अपने धर्म को अपने अपने धर्म के हिसाब से अपने जी, जीवन का व्यतीत करते हैं, ठीक है। एंड और इमोशनल, और बहुत ही ज़्यादा भावपूर्ण भी होते हैं। यानी कि देखिए लेखिका यहाँ पर भारत के लोगों के बारे में दो बातें कही हैं, एक तो इंडिया माने भारत के जो लोग होते हैं ना वो धार्मिक होते हैं और दूसरे नंबर की भावपूर्ण होते हैं, ठीक है। बातें समझ में आ गई। अब आगे देखिए ये क्या लिखती हैं। आगे लिखती हैं the people of India is polite. अब देखिए ये आगे क्या कह रहे हैं कि जो भारत के लोग होते हैं ना वो पोलाइट होते हैं, बोले तो बहुत ही नम्र मिजाज के होते हैं, सिविलाइज्ड बोले तो सभ्य मिजाज के होते हैं, एंड और लिव्स विथ एवरीवन, और किसी के साथ भी रह लेते हैं, मतलब उनको थोड़ा सा भी ऊंच नीच फील नहीं होने दिया जाता है, एक दूसरे के साथ रह लिया जाता है, हिंदू मुस्लिम के साथ रहता है, मुस्लिम हिंदू के साथ, सिख ईसाई के साथ, ईसाई हिंदू के साथ, मतलब सब लोग एक दूसरे के साथ बहुत ही बढ़िया से रहते हैं, बहुत ही नम्र मिजाज के होते हैं, बहुत ही सभ्य मिजाज के होते हैं, सब लोग एक दूसरे से मिलकर रहते हैं। इतनी सारी तारीफ। अब देखिए आगे क्या लिखती हैं, दे हैव डिफरेंट एग्जिस्टेंस, यानी भारत के लोगों के पास, दे मतलब उन लोगों के पास, और उन लोगों का मतलब किसके बारे में ये बोली है, माने भारत के लोगों के पास डिफरेंट एग्जिस्टेंस बोले तो बहुत सारी आस्थाएं हैं, है ना। मतलब मुस्लिम अपने धर्म को मानता है, हिंदू अपने धर्म का, ईसाई अपने धर्म को, सिख जो है अपने धर्म को मानता है, मतलब उनकी विभिन्न आस्थाएं हैं, अलग अलग जाति प्रांत के लोग भारत के अंदर रहते हैं और अलग अलग आस्थाएं हैं उनकी, रिलीजन अलग अलग धर्म है, ठीक है ना, लैंग्वेज अलग अलग भाषाएं बोली जाती हैं। मुस्लिम अगर उर्दू बोले ठीक है ना, तो हिंदू संस्कृत बोलते हैं, मतलब अलग अलग भाषाएं हैं, ठीक है ना। एंड और बॉडीज फीचर्स और अलग अलग शारीरिक संगठन भी हैं। मुस्लिम का रहने का अलग तरीका है, हिंदू लोगों का रहने का अलग तरीका है। इवन दो फिर भी they live with one another, फिर भी वे लोग एक दूसरे के साथ बहुत ही अच्छे ढंग से मिलजुल कर रहते हैं। अब चलिए आगे देखते हैं अगला पैराग्राफ, और अगला paragraph is the last paragraph. अगर आप इसको समझ लेते हैं तो मुझे लगता है कि ये चैप्टर से रिगार्डिंग जो भी सब्जेक्टिव या ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा तो इससे रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो बनेगा तो आप उस क्वेश्चन का आंसर लिखने में थोड़ा सा भी आप पीछे नहीं हटेंगे। तो चलिए इस लास्ट पैराग्राफ को भी देख लेते हैं कितना मज़ेदार होने वाला है। देखिए, Pearl S Buck says that, Pearl S Buck female writer का नाम है, बोले तो पर्ल एस बक यानी यह लेखिका पर्ल एस बक कहती हैं, सेज कहती हैं डैट की द पीपल ऑफ इंडिया। देखिए यहाँ पर फिर और तारीफ की है, थोड़ा सा अब हम लोग तारीफ देख लें क्या क्या कही है। पीपल ऑफ इंडिया, भारत के लोग live in a joint family, क्या बात है, भारत के लोग अक्सर एक में रहने की कोशिश करते हैं, मतलब ये देखी हैं और इस बात को अच्छी तरीके से भली भांति जानती है तभी इस बात को लिखी है कि अक्सर भारत के जो लोग होते हैं ना, the people of India live in joint family, सबसे ज़्यादा जो है ना ज्वाइंट फैमिली में रहता है, बोले तो एक संगठित परिवार रहता है, ठीक है ना, मिलजुल कर। अगर किसी पित, आ, किसी पिता माता के माने माता पिता के अगर चार संतान हैं, ठीक है ना, तो चारों बेटा कितना भी बड़ा हो जाए फिर उनके भी संतान क्यों ना हो जाए, लेकिन ये लोग एक संगठित परिवार के रूप में अपना जीवन व्यतीत करते हैं, ठीक है ना। Where the disabled and elders are respected, जहाँ पर देखिए डाइजेबल मतलब होता है विकलांग, एल्डर माने बड़े, जहाँ पर अब देखिए इसी संगठित परिवार में, इसी संयुक्त परिवार में जहाँ पर डाइजेबल विकलांग अगर कोई हो भी गया या कोई बड़ा है बूढ़ा हो गया तो वहाँ पर इन लोगों को काफ़ी रेस्पेक्ट दिया जाता है, काफ़ी इज्जत दिया जाता है। And the disabled are well taken care of, यहाँ तक कि जो विकलांग व्यक्ति होते हैं उनको काफ़ी जो है ना ध्यान दिया जाता है, ठीक है। आगे देखिए, नॉट ओनली सो बट, इतना ही नहीं, नॉट ओनली सो बट का मतलब क्या हुआ, इतना ही नहीं, इफ एनी पेरेंट बोले तो माता या पिता इज ओल्ड, अगर बूढ़े हो जाते हैं, देन तो they are also well taken care of, अगर माता या पिता, समझ रहे ना, माता या पिता अगर उनमें से कोई बूढ़ा हो जाता है, ठीक है ना, और उनका हालात सही नहीं रहता है, तो इन केस उस समय सबसे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है इस संयुक्त परिवार के अंदर।
तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो बहुत ही अच्छे ढंग से आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।